मैं इस कोस का बार में दो बातें बताना चाहूँगा यह कि आजकर के जमाने में यह संगीत प्रेमियून का आदा बहुत ज्यादा हरा अटमी कीबोड बढ़ना चाहता है लेकिन की बुर सिखने वालाoot गुरूओं का बहुत अबायूद क्यूंकि मैं देखा झाकर कहीं लूद भटकतेरखें व स्क हें वो यह गुरू जी अक्छल सिखाते वहां जातें वह गूरू जातें वो गुरु जी भी उतना ही बताएगा जितना वो जानता है इस बास को मद्यनजर रखते हुए मैंने सुचा क्यों ना ऐसा किया जाए जिसे की इसका सास्त्रीता के साथ इसका ज्याम जोगों को प्राप करें तो मैंने मेरा दिमाग में एक खैल आया कि एक वीडो सीवी बना जाए साथ-साथ इसका सिद्धा एक पाठ का रूप में बनाए जाए एक पुरा हिस्चा हिस्चों में मतलब ये पोस्ट बनाए जाए ये मेरा दिमाग में आया तो मैंने ये पोस्ट साथ किया तो मैं आपको एक बात बतना चाहता हूं, संगीत सीखने की इच्छा रखना अलग बात है। लेकिन उसका प्रयास करना, उसका आचर्म में लाना की जराका किने। हर कोई सोचता है कि मैं सिख्या हूं। लेकिन खाली सोचने से नहीं होता है। उसके लिए आपको कुछ अपना दिमाग की कसनत करना पड़ेगा। आपको कुछ रियास करना पड़ेगा। तब जाके यह विध्या प्राप्त होती है नहीं तो नहीं। क्योंकि आप देखें कि किसी भी विशे को बताने का एक एक एक्स्परिमेंट होता है। जैसा आपने फिजिक्स में कोई कर रहा है तो भाई यह ऐसा कर तो ऐसा होता है। लेकिन यह संगीत एक ऐसा चीज है यह पूरा साइक्लोटिकल सब्जेक्ट है। वैसा दिखाने के कुछ नहीं होता है। काली आपको मसूस करना है। ऐसा सा ऐसा बूलता है, पा ऐसा बूलता है, री ऐसा बूलता है, गा ऐसा बूलता है। आइसा बतना पोल के दिखाने का कुछ नहीं रहता है इस कहता है। तो ये कोर्स में आप शामिल हुए अमें आपको अभिनदन करते हैं। साथ साथ संगीत का बाद में दो बातें बतना चाहूं का। ये हैं कि देखिए हर प्रांथ का अपना अपना डंग है। भारत में देखिए भारत में कहीं करनाटक संगीत हैं कहीं हिंदुस्तानी संगीत हैं। और बाकि जो दुनिया में वेस्टन म्यूजिक हैं। पाप म्यूजिक हैं। जाज म्यूजिक हैं। राट म्यूजिक हैं। light music, classical music, इस तरह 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 किम्युजिक हो। चाहे कोई भी music हो, लेकिन इसका basic सिध्वान देखिये, इसका mood सिध्वान देखिये। आपको संगी सीखने के बाद चाहे आप कुछ भी बजा लेगे। लेकिन इसका स्यास्त्र का पूरा आपको आउगाहन होना जरुगी है। जैसे की संगीतिय कैसी भाषा है, यह international languages है। यह आप कैसे कर सकते हैं, देखिये मैं वाद आपको, कीबोर कही जपान में जर्मनी में बंगता है। लेकिन हम posição के इंदी गान बर जाते हैं। यह अन्योष में चले जाए तो बहाँ टफील गान बर जाते हैं। यह पंजाब में चल जाए तो पंजाब भी गाना बर जाते हैं। तो कहने एक मतलब यह है कि, आपको सोचता चाहिए कि, कीबोर्ड का SiddHAANT को है वो यह की है, संगीत का मूर सिथान के नाध है, sound, humming, संगीत का मूर सिथान को है नाध है, यह नाध से ही संगीत बनता है, आपने इसको संगीत सब के रिए एख है, अम आपने इसके एक निसलाद मांग लिजे, किसी भी देश में कोई नवजात सिशु उसी वक्त फैदा हुआ, मांग लिजे, जब वो फैदा होगा तो वो रोई गई, तो उसका रोने का जो आवाज है, दुनिया में कितनी भी बच्चे हैं, अगर जन्में उसके में, सबका रोना एक जैसे ही रहता है, यह जैने यह की एंग्रेज के गर में फैदा हुआ, तो यह रोएगा यह किसी और जेगा यह आफ रुका में जन्म लिया तो यह आफिकन भाशा में रोएगा, ऐसे कुछ नहीं हैं, जैसे बच्चे की रोने की बाशा कुछ नहीं होता है, सबका यह की बाशा है, इसी तरह संग को सिखाने के डंग अलग अलग होता है। जैसे कि अपना हिंदुस्राम में सारे के महापदानी सब बोलते हैं, अब वोई पाइचार्प में अगर कोई वेस्टन वाला उता तो लोगों भी इस तरह को बताते हैं। स्वर का नाम अलग हो सकता है। लेकिन नाद तो एक ही है। उसका साउंडिंग एक जैसे ही है। यानि उसको स्वरों का नाम अलग हो सकता है। लेकिन समका साउंडिंग एक जैसे ही रता है। इसमें कोई फर्क नहीं रता है। जैसे आपको मैं मताब को आओ ताओ सही इंदुस्तानी की बात बतारों मैं आपको उत्तर भारत में जैसे इंदुस्तानी संगीत में सारे गामा पादानिसा बोलते हैं वो रे बोलते हैं और दक्षिन भारत में सारी गामा पादानिसा बोलते हैं वो रे बोलते हैं ये री बोलते हैं, चाहे मुझ भी परहे हैं, लेकर संगीत का ना तो वह ही है, वो सौंडिंग हो ही रहता है, उसमें फर्क नहीं रहता है, अब से दूसरी बाद, संगीत सीखने के शोक रखना अलग चीज है, उसको अमल करना अलग चीज है, अब न आपको पहले बताया था, अब देखिये, रियाज कप करना चाहिए, किस वक करना चाहिए, पुरान जमानते बुजर्गों ने कहा, कि ब्रह्ममोहुत, रियानिक मतलब सुबह साड़े तीन से लेकर, साड़े चार पांच बज एक बीच का तो समय होता है, वो ब्रह्ममोहुत बोलते कोई नौकरी परिशेवाल है, कोई बिजनिसमेन है, कोई कुछ है, कोई कुछ है, कोई कुछ है, कोई कुछ है, सभी लोग जो में वैस्त है, कोई ऐसा काली नहीं है, जिसको पास कोई पालतु बेटाव ऐसा कोई नहीं है, तो अगर आम कहें, अगर कि कुछी किसी आपको जिसको जब समय मिले, जिसको जब समय मिले, जिसकी संगीत को अपना निजीर जीवन में एक इस्सा बनाना चाहिए. जैकि सुबा उठते हैं, आप नाद होते हैं, अपना डैली रुटीन्स को अपूरा करते हैं, आप उसको नास्ता करते हैं, इसी तरह नास्ता करना जैसा जरूरी है, इसी तरह संगीत का रियास करना भी बहुत जरूरी है. अब आप कहेंगे कितना देर करना चाहिए। कितना देर की बाद तो कोई कही ने सकते है। लेकिन कम से कम एक आदा गंटा तो जलूर करना चाहिए। अच्छा और एक बाद मैं आपको अगर कोई आद में इतवार का दिन चुक्ति है शुबा और रिपूटा अपना कीबोर्ट रिया शाम तक बचा दिया। उसका दिमाग में पाहला पाइटा श्मिटी एक गंटे में जो रियास किया है वही बात बैठता है बात कुछ ने बैठता है। चाह शाम तक करते हैं और मेरा पास से दुश्री के रहाते हैं। वह तो कहते हैं बुरुजी अब तो संड़े को दस गंटे किये थे। उससे क्या पाइदा है। उससे कुछ ने होता है। इसलिए आप जबी शुन करते हैं सबसे पहली बात यह है संगीत रियास करते समय एक चीज विशेश दियान देनवारी बात यह है। आपका मन जिए एक तब लगना है। यह नहीँ कि आप यहां कीवोन बजा रहे हैं। कई और का सोचरे यह नहीं चिरेगा। आपको इसका अभ्यास करना पड़ेगा आपना मन को बाग्य ने जाना, आपको एद्यका केनरिकृत करना इसका आपको अभ्यास करना पड़ेगा दूर्विषुमें तो सम्भव नहीं है, लेकिन दीने दीने हो जाएगा कम से कम संगी स्रीपने का इच्छा रतने वाला भेक्ति एक दिन में कम से कम आदा कंटा पईतार श्मिंटा कदिसके पास वक्त है एक गंटा इस्से जादा करने की ज़र्वतिजिए लेगन करना जरूर अब यह नहीं है कि आपने चार दिन चोड़ दिया है पांच माद दिन जो है आपने दस कंटा कर दिया इससे कोई मत्रम लेए संगीत एक आइसा चीज है इसतार इप्रति दिन कारने वार काम है ओपाने चिन जोड़ दिया सी कम करेंगेर काया इससरा ने चलेगा तो मीध侶न करने इस नहीं procedure यह आपको हासी लोग वाई विदिया, आचा, दूसरी बात यह कहना चाहता हूं मैं, कि संगीत का अपना रियास करते समय, बैटना कैसा चाहिए, कैसा बैटना चाहिए, जहां तक कोशिश करें, जो चेर में आप बैटते हैं, उसका सैड में आम्स ना हो, जैसा मैं बैटा हू बिना आम्स का चेर में या ऐसा एक स्टूर में बैटे हैं, जिसलिके आपका सुद्ध होता है, अब दूसरी बात, हाथ को एकदम आईसा भी ने रखना, एकदम आईसा भी ने रखना, ऐसा बिलकुल की बोर्ड का पैनल में रखना, आप दूसरी बात, बजाता हूं मैं आप हमेशा आपना हंगलियों का यह तिप्स यह बजाना चाहिए इससे, ऐसा। आइसा नहीं, ऐसा। टिप्स यह बजाना चीवें। अगर आप ऐसा मंगली रखोगे इसको रखना और उटाने गाने को समय लगता है। चाहिए बले ही माइक्रो सेकंड लगता है। तो इसलिए मेहदत जाया है कि आप इसको ये टिप से ऐसे बजाएंगे, तो आपका फिंगरिंग जो फास्ट होगा, ये आपको शुरु में तोड़ा दिक्कत लगेगा, शुरु शुरु में आपको दिक्कत लगेगा, लेकिन बाद में आपको बिलकुल आसान हो जाएगा, इसका विशेश ज्यान देना, और दूसरी बात ये है कि संगीत सीखने वाला वेक्ती को एक द्रड़ संकल्प, द्रड़ मिच्छे, खाल्फिडेंस होना बहुत जरूरी है, कई लोग कहते हैं, क्या मेरे को संगीत सीखना संभव है, हम सीख सकते हैं, ऐसा बोलते हैं, मेरा मेरा उम्र अग पंचास साल हो गया, मैं सीख सकता हूँ, ऐसा करने बोलते हैं, कोई कोई बोलता है, कि इसमें क्रिश्टन गाला बजते हैं, ऐसा बोलते हैं, अरे साब, आपका जब आप बच्चा जब फैदा होता है, तो पहले बात नहीं करता है, वो देरे देरे बात करन होका क्बात हैं, करेकि इसमें क्रिश्टन होते है, डोलते हैं, हिंदी बोलता है, इंगलिश बोलता हैं, अरो कुछ और बाशन गाले हैं, वो इतुंज हो इसमें कछ भी बजा दोरो, एके बजा लुए अग रपह की बोर्ड का ये सूत्र इसका जो कानुन और काइदे जो है आप सीख जाएंगे इसके बाद यह समझता हूं अचा संगीत सीखने के लिए सबसे पहले आपको एक नियम बना रहना चाहिए और आप विस्वास के साथ काम करना चाहिए मैं करुगा जनूर करुगा जब सब करने तो मैं क्यों ने कर सकता आप भी कर सकते हैं प्रशरते आप वियास करना चाहिए और आपना आपको एक संकल प्लीजिए एक प्रन शिए कि मैं ने करूगा मैं करके छोड़ूंगा और दूसरी बात, कई लोग पुष्टे हैं, कि साभ हमको एक मैने में आ जाएगा, पंदरा जिन में आ जाएगा, कोई-कोई तो यह गपता में आ जाएगा, इसा भी पुष्टे मेरको, यह गपता में संगीत आ जाता है, आम तो आम बोलते हैं उनको, ऐसा करो आप पूरा बत मेरी तरफ से, आप एक ही दिन में सिख्या हूँ, मेरा कोई कमी नहीं होगा, तुमको मैं साभ मेरको स्पीड में बता हूँगा, आप सिख्या है तो संगीत एक ऐसा चीज है, यह आप जितने भी कोशिश करेंगे, यह थोड़ा-थोड़ा-थोड़ा करके यह आप कोई समझ आप जैगा, ऐसा ने की एक ही पोळा सब्जेक एक ही दिए पे आजयागा, ऐसा नहीं है, लेकिन जो इसको छोड़ता नहीं है, वह थोड़ता नहीं है वह थो यह वीद्या हासिल करके छोड़ेगा हूँ, मैं आपको बताओ, मैंने कई होंको मेरा प pacars, 1000 आप जार वह कई लोग ऐसे हैं जो कि पांट में जमाद तक पड़े हैं, उसका वो अपना भाषा मात्र भाषा भी खीक से ने लिख सकता है, अंग्रेजी का तो बहुत दूर, लेकिन मैंने देखा है, जो सबसे ज़्यादा पड़ा लिखे हैं, वो आदमी पीचे और आ गया, जो बिनकुल इसे मेरे पासे काम से ठीकने संगीत, ये तेरा मैने में भी ये गान भी वो नहीं बजया पढ़ें, आप उसके बाद चार मैने भी बात एक आत्मी आया, वो तो आपको कहने से कहना चाहूंगा, वो ठेला चलाता है, लेकिन उसका दिल्चश्पी इतना ज्यादा है, कि वो स सोते संगीत, बैठते संगीत, काते चलते संगीत, लगाईए, अब दूसरी बात यह है, अब संगीत है, यह कोई man-made नही है, यह कोई factory-made नही है, जब से यह जगा, यह सिस्ति चली है, तब से यह साथ स्वात है, तो आपने कही सुना, कि संगीत का यह साथ स्वार साथ स्वार छोड़ के पराना देश वारा ने एक नया स्वार अगर बनाया ऐसा के शुना आप में? नहीं, होई नहीं सकते हैं, यह साथ स्वार को छोड़ के, यह एक नया स्वार कोई, अगर बगवान भी जिविक पे उत्राये तो भी नहीं बना सकते हैं, क्योंकि यह तो स्विस्ति में एक तव है, संगीत जो है, यह जैसा अपना ने वक्तन नहीं कर सकते हैं, इसमें कोई तब्दिली नहीं कर सकते हैं, जो है, जो जैसा है, वैसा ही, इसमें चेजी नहीं कर सकते हैं, आचा, आप दूसरी बात यह है, कि संगीत का जो सिद्धान्त है, चाहे आप रूट बजाएं, चाहे कीबुर बजाएं, यह मूसे गाएं सारंगी बजाएं, सितार बजाएं, वीना बजाएं, कुछी बजा दीए, लेंगन सिझ्द देदियम स्वर वही है। प्लूट में बजाएगा तो वही सारंग Christmas прņणाएगा कीबूर बजाएगा तो वही बजाएगा सारेंगें बजाए तो वही बजाएगा, दोसरी जेगा से नया स्वर नहीं आता, वही स्वरों में से ही सब कुछ लोगा है, हाँ इसका वेकाली के अर्मोमेंट अलग है, कीबूर बजाएगे, वाइलन बजाएगे, तो ऐसे करेंगे, बांसरी बजाएगे तो कुछ आओ-डं इसको सिकाने का डंग अलग हो सकता है या इनकी अच्छों का स्वरों का नाम अलग अलग हो सकता है लेकिन ना देखिये है सा बोलो तो सा साही रहेगा आप सव कीबोर लाके एक जगा जमा कर दिजे अब उसमें कोई एक सीडी दबाईए सभी में सभी एक जय सही बोलेगा आचा दूसरी बात अब संगीत स्वर कैसे बनते हैं इस संगीत स्वर बनाने का धंग क्या है कि हम आप को थोड़ा सा संग्षिप में बताना चाहता है आप देखिये संगीत का संभम जोए नाथ से होता है नाथ हम में हम में तो आप बोलेगा महाबाद करें के तू भी हम हम करें या कोई डबा में दो चार कंकर डालके तो आइसा हिराएंगे तू भी आवाज आएगा रेल गार जो सब संगीत्षवर है, नए, संगीत्स्वर यह होता है, जिसका FREQUENCY, जिसको कम्पन संख्या को जब थारंग जब कमता है, तो उसको FREQUENCY बोलक है, कितनी दपा कमपा, जिसका कम्पन हुआ, माले यह सवर 244 दपा, उडिश आ वइबर यह उडिक जिसका FREQUENCY, 240 SIGLPS पर SEC चाहे अजार हो दाप बजा दिए वो ही नाथ वो ही हम्मिन वो ही फ्रीक्वेंसी उसमें से क्रियेट उसमें तर्दी भी नहीं होगा। माल की आपका में डालके काकल ऐस ऐस आपने कट-कट-कट खिलाया तो यह जरूरी है क्यार हमेशे एक ज्यसे निकले आवाज नहीं। कि की बूर्ड पे आप ये रभाईे ये ख्या दबाए ये एमेशे ओए आवाज नहीं किले। छाहे दिन में दबाईए, राद में दबाईए, छाहे कप अब तक बाद बज दबाईए, एक साल के बाद दबाईए, जा बार पर चल के बजाएए. देख यह वागनी होगी होगा। कहने के ताद पर ये है, संगीत स्वार का जो frequency है, जिनकी कंप तरंग का जो कंपन संख्या है, वो अमेशा स्थिर रहता है, इसका frequency कभी variation ने होता है। कि एक दय दधाया जो जिस तरंग का जिस वेव का frequency फिक्स्ट रहता है, या जिस स्वार का फ्लीप का फ्लीपिनशी फिक्शित्य रहता है। वो संगीत स्वार कह e esperarाता है। यह नहीं कि एक दबब बधाय है तो क्वाइथ, वो संवित सभी सैक्ने का फ़्रण की दभाय illness अर्षheiro झ्वार ब्धाजा दब तो यह मेरा कहना है आप चेली बात कि कीबोर्ड की जो रचना हुए है, यह कोई हिंदुस्तानी डंग नहीं है, कीबोर्ड जो है, यह बनी है Western, विजेशी पाच्छात, जो देशन का लोग हैं, जो खासकर प्रेंच पीपुल है, इनको बनाया है, कीबोर्ड को बनाया है, कीबोर्ड को बनानी के विए उन्होंने कुछ सिद्धाद बनाया इसका, आज यह स्वर्च साही स्वर्का बीच में इतना प्रिक्वेंसी होना चाहिए, इसको यह नाम देना चाहिए, इसको यह नाम देना चाहिए, यह आपके वैसा होता है, यूनिसन ऐसा होता है, परफेक् आप कीबोर्ड सीखने के लिए पिलहाल वही सिद्धान्त को अपनाना चाहिए। आप एक दपा ये सिद्धान्त से आप सीख जाएंगे, तो उसके बाद आप कुछ भी बजाने के लिए। लेकिन सीखते समय पोरा Western principles को ही अपनाईए। ये मैं आपको अपने मज से फारश करता हूं। क्योंकि मैं भी भाउत मतलब पापडवेले हैं। उदर कोई गए, इदर कए, इदर कए, इदर कए, मैं तो पाउज में था। तो पाउज में तो आप जानते ही कि मतलब संगीत और पाउज का कोई मेल कर निखा था। लेकिन मेरा जो रुषी है, ये इकला की प्रतीक, तो मैं किसी तरह इसको मैंने सीखा। मैं फाइनली ये कहना चाहूँगा, मैंने सीखा तो किताबों से सीखा। बड़े बड़े बुद्धी जीवी लोग किताबें लिखे हैं। हमने उनको पड़े, उनको समझे, उसको अमन किये। तो आज का दिन जो कुछ भी मेरे को आता है, मैं दूसरों को बताने का प्रयास करता हूँ। तो मैरे कहने एक मतलब यह है कि जो आदमी कीबोर्ड सीखने की इच्छा रखता है, या संगीत सीखने की इच्छा रखता है, उसको वेस्टन म्यूजिक का प्रिंस्पल को 101% एड़ाप करना पड़ेगा। जो किस सीखेंगे आप वेस्टन प्रिंच परस में सीखेंगे। बाद में हमारा यह कोर्स में साथ-साथ इंदुस्तानी संगीत की चलता है। साथ-साथ वेस्टन में ऐसा कहते हैं तो इसको इंदुस्तानी में क्या कहते हैं। वो भी आप सास्वार बताते हैं, ऐसे नहीं, क्योंकि आप तीबोर सीख जाएंगे, उसके बाद आप बजाएंगे तो, पर एकाद आपने इंग्लिश गाना बजा लिया, लेकिन भार के सब गाना तो अपनी मातरबाशा का या अपना जो आप चाहते हैं उसमें बजाएंगे कोई गुजराती है तो गुजरात के बाद गाना बजाएंगे, कोई मराठी है तो मराठी गाना बजाएंगे, जो तिल्गु वाला है तो तिल्गु गाना बजाएंगे, इसलिए लेकिन प्रिंस्पल का है वेस्तन पे सीखना पड़ेगा, यही किसके शर्त है, आप चलते है केस्टन क्रिंस्पल को समझने की कोशिश करते हैं। देखिए, कीबोर्ड पे दो काले सीडी एक जगह है। तीन काले सीडी एक जगह है। इस सीडीों को आपन इंगलिश में कह कहेंगी कीस या नोट्स। कीस या नोट्स। अगर मैं कभी आपको अपना जो लेस्टन में लिखते समय कभी सीडी लिखा, कभी कीस लिखा, कभी स्टेप्स लिखा तो उसका मतरबतात पर यह है कि सभी का माने एक ही है। समझे जी। तो दूसरी बात हम तो बिना हिंदी भाशा भाशी हैं। कि हिंदी है का मातरबाश यह खाव लेकिन मैं पौज में काम करने की वजा से मैं कुछ लोगों के साथ रहां तो मैं कुछ कुछ न कुछ सीछा। उसकी जल्य मैं आभी मैं बोल न रहूं, यह लिक हों दू भी कुछ ऐसा है। मेरा इसे क्या सेखना है बस इस बात का पूशिश देना है। देखिए कीवोर्ड पे दो काले सीडी एक जगा होते हैं। इसको कहते हैं Lower Group of Black Keys। लाइक हो क्या होते हैं कि Small Group of Black Keys। यह भी कह सकते हैं। उसके बाद जो आए, तीन सीडी एक साथ होता है। ये तीन सीडी को क्या कहेंगी? ये लार्जर ग्रूफ अब रैक्टिस दो किस एक जगा है, तीन किस एक जगा है बागी सब शपए ले इसका मतला अब आपान समझेगें। सबसे बहले है, कोई दुनिया में ऐसा कोई नाव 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 ऐसा कोई विक्ति ने होगा जिसको अपना कुद्या नाव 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 इसी तरह keyboard का भी हर CD का अपना अपना नाम है ये नाम जो है वेस्टन में बताए जाएगा अब देखेगा आपकर अगर आपका पास डिक्शनरी है बड़ा आफ़र्ट का ये कोई मतलब छोटा बड़ा की ताद डिक्शनरी है तो आप उसमें ये आफ़र्ट में जाएए ये आफ़र्ट में लिखा रहता है ये दा सिक्थ नोट आप सी मेजर स्केल इन मुजिक इन मुजिक दा सिक्थ नोट आप सी मेजर स्केल आइसा लिखा रहता है आप देखियेगा, आप उसके बाद B पे आप जाएंगे, उसमें दिखाएंगा, in music, the seventh world of C major scale, आइसा पूरा, यह पूरा जीतने भी ए चैनल से आइसा आप परडिक्शनरी मिलेगा, तो आपनपने समझेंगे, कि यह जो तस मानर गूप का बादू में सबसे पहला जो सफेझ, जो सीडी है, यानि जो दो बलाग की सेइं, उसका बादू ओरा immediate जो सफेझ है, उसको कहते हैं जो पर जो सीडी है, दोसरा जो सफेझ है, उसका बार जोगा रहा है, उसका नाम है E, इसके बार F, उसके बार G, उसके बार A, उसके बार B, फिर C, देखिएगा, C, B, E, F, G, A, B, C. उसके बार जो आओ कुछ नहीं, उसके बार पिर A, चाहता रहा है, पिर C, D, E, F, G, A, B, C, D, E, F, G, A, B, C. इस तरह जानता रहा है, यहने के मतलम यह है कि, आपका बार कितना सवर है? एक C है, एक D है, एक E है, एक F है, एक G, एक A, एक B, इस साथ सवर है. उसके आप यह साथ तिरसी आ जाता है। यह साथ स्वरों का यह समोह को इग्रूप को वेस्टन में कहाते हैं आप टेव। आप न मीन्स एट। है इस तो पर अपना हिंदूस्तानी बाशा में इसको कहाते हैं सब तक कहते हैं। सब का सब तक मतलब साथ है। तो आप कहेंगे का भई वो आप कह रहे हैं। आप साथ कह रहे हैं। इससी क्या मतलब है। यह संदेश आपको जरूर आ सकता है। क्योंके आप टेव। इंशेएट। सब तक में साथ। तो हिंदुस्तान यह उनके लिए साथ सो और अंग्रेज उनके लिए राठ सो यह कैसा हो सकता है। क्योंके मतलब यह है। अगर किसी विक्ति को बोला जाए। सारी गामा पादा नीसा बोलो तो सारे गामा पादा नी करके वो रुख जाएगा। सारे गामा पादा नी करके वो रुख जोड़ देए। सारी गामा पादा नी साथ नहीं रुख जोड़ देगा। इसको साद को नहीं झोड़के, यह साद होई है और जो आ जो पार रहे है। इनको साथ स्वालों का सब तक कहते हैं, आप सब तक कहें, ये आठियों कहें, दोनों में कोई फर्क नहीं, दोने एक ही चीज़े हैं, ये समझना चाहिए, मैंने एलेक्षन में ये सब चीज़ को प्लिकर किया है, इसका बहुत रिस्तार उस्वाम ने लिका है, वो आप देख दूस्री बार आप चलेगे, ये सब भार दूसरे बार चलेगे, ये स्वाल ये 60, दूसरे लरते रहता है, फिर द्रौण दौसरे, अगर आपका कीबोर्ड 5 आपके उसका है, उसमें 5- 1 नहीं हम पांच- c सच्चित्र देखाया, उसमें को टिकर देखाया, उसको फोटो देखाया, आप देखिएगा, आप देखिए, अभी तक आमने तो कारी सफिर जो सीडिय है, उनका नाम आपको गताएं, वो यह है, C, D, E, F, G, A, B, C, अब तो पर यह ब्लैक की सह पर इनका क्या नाम है, इसका अभ लग तो नाम होना चाहिए, दिना नाम का तो कोई छीज होता नहीं, तो उसके लिए, जम आपको समझाते हूं, यहां यह ब्लैक कीर देखिए का नाम बताने से पहले, आपको दो बाते हैं, सम्झाना बहुत जोडरुर से पहले आपको यह समझना है कि शार्प क्या ची अब देख जब में तिसुम्य में सभाया है, आप देखेए, जाने में यूप समस्ट करगी दिखया है, मैंने C से आगे बढ़ा, आगे बढ़ा मतलब दैनी तरफ, बाएं तरफ नहीं, कि C है, इसकी दैनी तरफ इस ब्लाकिट को बढ़ाया, तो अब इस CD का नाम क्या हो का माल में, जहां से आप से ले, वो ही नाम इसके साथ लग जाएगा, जाथ साथ में शार्प लग जाएगा, यह साथ, C से हम आगे बढ़ा, C शार्प, C शार्प, क्योंकि हम यहां तक मुव्मिंट कहां से सुखिए, हम कहां से यहां पहुंचे, C से पहुंचे, C से यहां पहुंचे, इस रिसका नाम है, C, अब उसके साथ शार्प, शार्प हमेशा दैनी तरफ चलना चाहिए, इस त बी पे पहुंचें पिर उसी रही एक इंगल पे ये दूसरा ब्लैक टीक उपर गया थो ये डी शार्प इसका राह शार्थ साथ लगा के फोकर जाता है सी से आगे बढ़ा सी शाफ, बी से आगे बढ़ा डी शाफ, उसके बाद क्या हुआ, यफ पर आया, यफ से आगे बढ़ा यफ शाफ, उसके बाद जी पर आया, जी से आगे बढ़ा जी शाफ, उसके बाद ये पर आया, ये से आगे बढ़ा ये शाफ, फिर भी पिर सी कहने के मतलब यह है यह ब्लैक किसका अगर आप राइट एंगल से चलते हो दैनी तरफ चलते हो जहां जो सीडी जिसके पास है उसका नाम के साथ शार्प लग जाता है तरफ डायो से चलते हो दैनी तरफ डड़ के साथ सीडी शार्प यख के साथ और अबसे उखुए इसका नाम क्या होगा में अभर मैंको Deti Thl. जयाने अब ब्लैक कीज का कितना नाम हों गया है आपेजी तर गहें अनाम है बिही टरफ से लिटी में इसके साथ सथ एपेठो जाता है पॉसर की जाता है आप भेजी यह से वह आपस आया तो E flat, G से वापस आया तो D flat, A से वापस आया तो A flat, B से वापस आया तो B flat. याने कहलेक मतलब यह है, देखिए का आम लेस्न में हमने इसका पूरा पिक्चर्स बनाएं, पिक्चर्स में आपको बिल्कुल क्लियर कट हमने उनको समझाया है, कई मितमिसाल, कई उदार हमने उसके अंदर दिये, आपको समझने के लिए, तो इसको हम आप संक्षिक्ट में समझाया हैं, लेस्न में आप पढ़िये, आपको अच्छी तरह समझ में जाएगा, C से गए है तो C शार्प, D से वहाँ पस आए तो D यानि आप यह पहला प्लाइक इसका कितना नाम होगया, दो नाम होगया, C शार्प और D इसका भी बहुत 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 सिद्धानत है, लेकलत अपको अजो बहुत भी गोलते हैं उ खनाना की इतने जोरुप नहीं है, तो D-sharp और E-Flat, F-sharp और D-Plat, G-sharp और A-Flat, A-sharp और B-Plat. इस तरफ्दध है, Sharpe और Plak का नाम होता है, या र regular कि साF도 की सीजतने भी है इसका नाम फिक साई का नाम दृट है, C D KJ B C, यह आपको नाम लग जाएगा, बाई तरफ गया तो फ्लैक का नाम लग जाएगा, ये साथ इब आपको अच्छी तरह आपको खंटस्त करना चाहिए, आपको पहचारना चाहिए, और कई दपा प्रयास करने से आपको ये चीज समझ में आतिये, कोई किसी का इक दपा कहने से आप आपको दिमाद में नहीं बैटेगा, आप खुद प्रयास कीजिएगा, जो मैंने बता है, जो लेस्न में आपको दिया, उसको कई दपा पढ़िए, उसको समझिए, आपको आपको कहेंगे, बाई डी फ्लैक में आप बजा दीजिए, और दोसरा कहता है कि शी शार पे बजा हैं अब रही बात, तोन और सिमिटुन क्या होता है, यह भी आपको समय लगोगी, यह बहुत ही निहायाध जिरूरी बात है यह, मान जीए, आप सी से एक काली सीडी को पर आप पहुंचें, तो कितना स्टेप सा पहुंचें, यह कि स्टेप है, यह कि स्टेप है, तो कि हैं कितना step सा पहुंचे, एक step पहुंचे, मरब C से हमें B अपने बी तक आया, वापस, इस तरप आया, वो भी अपने एक step पीछे गए, यहां एक step आगे गए, यहां एक step पीछे गए, जो एक step का moment होता है, उसको बोलते हैं, सेमीटोन, इसको क्या कहते हैं, सेमीटोन, मैं तिर से दोरा रहा हूं, देखिएगा, बिल्कुल बात इसको समझने ही कुछिश कीएगा, सी से आप शार्फ प्लैट वारा इसा भी आप रहां मत रखिएगा, कि आपको समझने जा रहा हैं, कि सेमीटोन को क्या होता है, यह समझने जा रहा है, तो पहरे आपना आपको बताए तो यह देखिए तरफ जाएगे, यह बाहन तरफ जाएगे, वो बात यहां लागुनी होती है, यह आलग चीज है, सी से रहकर एक सीडी ऊपर बाइट गया, तो सी शार्फ रुआ, सी से रहकर एक सीडी बाहन तरफ आया, वह बी नोट है, वो भी सेमीटोन है, यहने के कैने के मतलब, when you are moving one step in either direction, that will be treated as सेमीटोन, यह आप समझ लेगा, आप देनी तरफ पी जा सकते हैं, बाहनी तरफ जा सकते हैं, लेकिन एक स्टप, सिमी, सर्कल, सिमी सर्कल, सिमी निस आफ, यह सिमिटोन कहलाता है, जैसे कि C से C sharp तक सिमिटोन, D से C sharp भी डिमिटोन, और D से D sharp भी सिमिटोन, E से E flat भी सिमिटोन. इस तरह मैंने लेस्न में पोला दिया है, आप सकते है काई काफी लंबे, बहुत लंबा समझायागा आपको सेमिटोन और प्रोंग बारे में, लेस्न में लेका है. आप दूसरी बाद देखियेगा, आपक्यो को तब पहें भी ख़चुकें, आपक्यो को तब है भी ख़चुकें, आपक्यो मेंस आपस्वानो का समुख, कंसिस्तिंग अफ एइप नोट्स, C D E F G A B C. इस समुख को कहते है कि आपक्यो या सब तक, दोन में कोय साँख नहिए. आप सवाल यह उड़ता है कि आपने तो काली सफेद सफेद का सीडियों को गिनकर आपने आप्यों काई दिया, कि वाट अबवाट दी ब्लैकिस, इनको तो आप रिशानु कि यह इगी, आप कहने के मतलब यह है, यह आप्यों में नाचरल नोट्स को छोड़कर, कुछ आउर नोट्स होते हैं, यह नेट्रल और यह जो आउर नोट्स से 이것को कहते है एक qramatical scale, इन्य क्लरफुल, यह काप्यों में यह सा से लेकर उस सीसे लेकर इस सीसे तक जानी कि लिए आपको 13 सबर होते हैं, आप गिलिईए गाप सी से रेकर अग्वा सी तक आप जाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पांच, साथ, आट, नव, दस, गेरा, बारा, तेरा स्वानों केंगे. त्यर्मा स्वार जो है, जो वरी स्वार है, जो इसका पहले जो है. कि जो फीजिक्स का सिद्दानत है, उसमें यह है, जो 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 फीजिक्स का सिद्दानत है, उसमें यह है, कि ये एक वेव, एक तरण, उसका जो fundamental frequency से जब वो वेरी करेगा, वो मतलब वो चलने लगेगा, वो कुछ दूरी पे जाके फिर ये ही स्वार वहां रिप्रीट होगा, जिसको कहते हैं harmonics, हार्मोनिक frequency कहते हैं, इसको कहते हैं, हार्मोनिक frequency, मतलब बार लिजे, अगर कोई एक ये सी का frequency, दो सो चेहरी साइकल पर सक्केंड समझ लिजे, इसका हार्मोनिक क्या हो का मालम है, 246 into 2, 246 into 3, 246 into 4, इस तार जय हाए, इसका frequency बनाते हैं, इसको बोलता है harmonics frequency, इसलिए, आप यहाँ बाय तो स्नी ид ने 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 है दिम परक में परक्या यां, एक That i are a perfect frequency है, आपिए आपका basic frequency 246 cycle इया ही तो 246 into 2, तो उसका double frequency ना ही इसलोग इसलोग इस नहीं दिया चॉड़ा, इससे आर्ट चुछ एक आपर बोलता है, तो अभी आपकर अपन कहा है, तो अबने उसका बोल रहे हैं, कि ये ब्लैक्ष चा इसका इसमें क्या रोल है, ये क्या काम करता है, इनका भी इसमें क्या मत्रब इसका सबसे बहे आपको संजना चाहिए, कि, जैसे सारे गयमा साहरissazur के होते हैं, जैसा CD EFG, यह CD EFG, ABC, यह कोई नाम नहीं है यह पहचान है, यह कोई नाम नहीं है यह पहचान है, इसका अपना अच्छिं नाम है, ते को पाहला सी को कहते हैं इसको फी नोर्ट और ट्रानिक नोट कहते हैं फी नोट और ट्रानिक नोड को बलते हैं उसके बाद तीसरा सपिज को मीडियन्ड बलते हैं उसके बाद वारा ये चोथा को dominant कहते हैं उसके बाद वारा को इसको dominant बोलते हैं सारी इसको dominant नहीं सब-dominant बोलते हैं इसके बाद वारा को dominant बोलते हैं sub-dominant किसको बोलते हैं वह ये दो, ती, चाथ, चोथा स्वर को इसको बोलते है dominant उसके बाद बोलते हैं sub-mediant, उसके बाद बोलते हैं leading note, and octave, इस तरह इसका अपना नाम भी है, अभिकाली, C, D, E, F, G, A, B, C, ये तो एक पहिचान है, इसका अपना नाम है, tonic, supertonic, median, sub-dominant, dominant, sub-median, leading note, and octave, क्यों कहा जा रहा है, यहां आने तक arts वर पूरा हो जा रहा है, इसमें arts वर इसमें शामिल हो जाता है, इसमें इसका नाम आक्टो रखा गया है, तो अब देखे, आगे समझे, सुनिये, Gapu, सबसे पहले हैं, हम C को पकड़ा, इसका नाम है, tonic, लैका, नहीं तो, अब यहां ह इसका नाम है बहुदा जो के नाम पहलो की नूट इसको बॉलते है, के नूट, के नूट, यह की नूट का है, की नूट का मतलब यह होता है, that is, head of the family, उस स्केल का मालिक है, इसको की नूट बल सकते है, tonic, नुट, किताबों में लिखते है, समय बलते है, हम गोभडा बलते इसको बोलती है minus second minus second ुसके बाद वारा sufficient की को बोलती है मेजर second रे-जिज़ को बोलती है minor third मेजर third transferred fourth इसको आप इसमें द्याज जीजेगा, सेकंड डिग्री नोट, थार्ड डिग्री नोट, सिक्थ डिग्री नोट, एंड सेवंध डिग्री नोट का अमेशा, दो दो स्वान होते हैं, एक माइनर मेजर सेट, माइनर सेकंड, माइनर सेकंड, माइनर सेकंड, माइनर सेक्ड, माइनर सेक्ड, माइनर सेक्ड, माइनर सेक् वो फिक्स होते हैं, साब वोला तो साब ना पीचे बढ़ता है ना रखता है ना आगे बढ़ता है, पाब वोले तो वो भी फिक्स नै वो फिक्स हैं, मा थे पिक्स हैं, पसक् NPS सला आपको ज्यार कैसे रखना चाहिए इक सब्तक में या एक आप्तों में जो 2nd डिकरी का सौ या 3rd degree का स्वर है, या 6th degree का स्वर है, या 7th degree का स्वर है, इनका हमेशा दो दो नाम होते हैं, एक minor 2nd, major 2nd, minor 3rd, major 3rd, minor 6th, major 6th, minor 7th and major 7th, बाकी जो रहे गए हैं, keynote, subdominant, या perfect 4th, या perfect 5th, octave. ये मैंने lesson में दिया है, lesson number 1 में पूरा भ्यवरा दिया है, ये हर आदमी को, इनको contest करना जिरूरी है, ये आपके ओका जो, इसका जो sequence है, कैसा चलती है, अगर आप से आप कोई पूचा जाए, तो बता भाई, C major scale में स्वर क्या आप है, आप कोई बता देना चाहिए, C, C sharp, य C major 3rd, C, perfect 4th, F sharp, augmented 4th, G, perfect 5th, G sharp, minor 6th, A major 6th, A sharp, minor 7th, B major 7th, उसके बाद सब तक ये आप के हो, अगर आप तो और ये तो ओगे अंगरे जी वलबाग, आप इसको हिंदुस्तानी में क्या कहते हैं, इसको इसको कहते है, in hindoostani मे ने कौमल शुद्ण का नम से चलता है जहिस आमने सी को और का सा . सा का पूरनाम मर मंभग पर शडज शडज , ये सा को और हम उपर देंगे इसको आम मैनल सकेंड कहते हैं, English में उसको हम कहेंगे कोमल रे, कोमल रे, ये सा, ये कोमल रे, उसके बाल इसको कहेंगे शुद्ध रे, इसको कहेंगे कोमल गा, इसको कहेंगे शुद्ध गा, ये शुद्ध मा, दीवर मा, पंचम, कोमल था, शुद्ध था, कोमल नी, शुद्ध मी, पिर तार्ष अब तक का शड़स, यसाब, तार्ष ताइस शड़स, इस तरह होते हैं, तो ये रसन में दिया होगा है, कहने एक मतलब, चीज गोई है, आपना अपनी सांस्कृति का अंसार, जिसको जिस दन से अपनाया, वही दन चल रहा है, हिंदुस्तान में, ये दक्षिन कुछ और है, पुछ और ही बोलते हैं, रक्षिन पैसनार का शड़ को जिस द lleव में, बीक्षेवर के नहीं को जिस को मेइस्वाण सवर्ब, रिक्षिन रुट लेकिन बात होई है, वो ही स्टोट से, वो ही सीडिया है, वो ही वो ही है, वो ने बताता है। तो मैं आपको एक दपा ये Western का, ये sequence एक दपा बता जाना चाहता हूं, जाला ध्यान से सुनदेगा। C, ये इसको हम कहते हैं, की नोट? C, ये स्वरों का ख्यासताना, कौमसा सर को कह लाता है, इससे बाते हैं बताएं, अभी अब्या आपको एक ऐसी बात बताने जा रहा हूं, जो की बहुत महत पूर्ण है, मेजर स्केल बनाना, मेजर स्केल ये एक ऐसा चीज है, कीबूर का जो रीन का हड़ी होता है, वह सब कुछ है। मेजर स्केल ये कैसा चीज है, जिनको मेजर स्केल साइड एक से बजाना आता है, बाकि सब चीज उनके लिए आप सामूर जाएजाएं, इस बात का ध्यामर के लिए। मैं अब ये जो बताने जा रहा हूँ, बिल्कुली जान पूरू कि इनको सुनिये। मेजर स्केल बनाने के लिए, एक्चुली क्या होता है, गाने या तो माइनर में होता है, या मेजर में होता है। जो गाना मैंजर स्केल में होगा, उसको मैंजर में बजाने पड़ेगा, जो गाना मैंजर स्केल में होगा, उसको मैंजर में बजाने पड़ेगा, इसलिए सबसे पएदे हम आपको मैंजर स्केल बनाने का तरीका हम आपको बताएंगे, एक दफा इस तरीका को आप समझ न फर तो आप समझ लेजेए उसके बाद पो किदर से भी कोई भी यह से बज़शेथे हैं यह राप गृइना पड़ेजी से बारा स्केल होते है इस नहीं कि जमी जहाएं, इसका एक बशनी पास्कूरा इसलिए पहले कहीं से भी आप काहे हैं, लेकिन इसका एक नियम है. और नियम एक आप समझाते हैं. देखिये, इस को आप पहले civ और की कहेतें? जब मे और को C C से मेजर स्केल बनाने ऊह जएको इसको क्या कहेंगे C major scale, C major scale कैसा बनता है इसका इसाब हम आपको बताएंगे, सबसे पहले, बोई भी major scale बनाना से पहले, आपको कौन सा स्वर्च से आपको major scale बनाना है, ये आपको चुन लेना चाहिए, यहाँ पे हमने C से लग किया, आपको C major scale बनाना, तो C में जए स्केल बना लाता हूँ क्या है तो फ़रे सी पे रगए आप दमाएए इसको कहेंगे की नोट या टॉनिक नोट की नोट की नोट का मतलब होता है कि वो स्केल का मालिक है वो और बाकी स्वर्दों बनते हैं इसी को तुलना में बनते हैं अगर यह साह है तो डी कैसे बनेगा गा कैसे बनेगा इसी को만 बनते हैं तो इसमें सबसे जादा में माघथ वार स्वर्दों कोलं साह है आप गाना कहीं से भी का दिए फिर लो आपस व्रपरी सा पाइढिरिगेका इसे तरह इसको कहते हैं की नोट की नोट से आपको एक टोन आगे जाना है, टोन का मसलब एक CD छोड़के दूसरा CD पे, दो स्टेप्स, जैसा C में C की नोट है, D टोन है, जैने इसमें आपने कितने एल किया है? 1 प्लेस 2, C के एक माल रही हमने, तो उसके बद C शार्प को छोड़के D पे आगया, तो दूसरा 1 प्लेस 3, इसके बाद क्या करना है कि फिर एक टोन जोड़ना है, फिर आप E पे आए, इसके बाद क्या करना है, कि एवल एक सेमी टोन मात्र उसको जोड़ना है, तो यह सेमी टोन, यहने C, D, E, F, इस तरह जोड़ने से, जो स्वर्क बनते हैं, इनको गलते हैं, लोवर टे टेटरा मिन्स चार, लोवर टेटरा कर्ड, इसको हिंदी में कहते हैं, पूरवार्द भाग, इसको, आपको एक चीज में बताओ आपको, आपको अपना कीबोर्ड नीची है, कीबोर्ड में लेंके, आप खांक मूद के कहीं पे भी आद रख दीजे, जिस जगह से आप बजान हिसके सर्फार के साथ एक स्वार चोड़के दूसर चोड़के, दूसर स्वार बजाईए, उसका आखनी में, उसका आखनी में, उसके बाग स्वार भीड़के, किदर से भी बजाई आपको, अमने इसको दिखिए यहां पे, अमने आपको बेजा रहे हैं, किदर से भी, आपको रेश्यों क्या बना चाहिए, वन प्रेस, टू प्रेस, टू प्रेस, वन, यानिक मतलब कीनोट, टॉम, टॉम, सेमिटर, बस, इतना यह पंज लीजिए, तिर आपको सारे गमा बन जाएगा, इसको कहते हैं, रोवर टेट्रा कार्ट, तो आपने सारे गमा तो बजा लिया अपने, प्र पादा निसा का का इसा बाली, पादा निसा भी तो है, सारे गमा उसका आदा इसा है, पादा निसा है, सारे गमा उसका आदा इसा है, पादा निसा आइक कानुन कहा है जहां पर आपने रोवर ट्रेटनर कर्ड में यहां यह तक आया हो C में C, D, E, F आया है याने कीमोट, Tone, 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 Semi Tone यहाँ से एक टोन आगे बढ़िये याने दो सीडी, G आता है वहाँ से एक टोन और आगे बढ़िये पिर यह आता है पिर आँ टोन आएक बढ़िये, B आता है, उसके बाद पिर एक सिमितोन बढ़िये, फिर आगेंशी आता है. यहने कही आएक मतलि क्या है कि पूरा स्केल को अधर आम लोग समझेए, तो क्या होता है, Key note, tone, tone, semitone, tone, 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 semitone इस हिसाब से आप जब एड़िस करेंगे स्वरण को तो automatically उस स्केल बन जाएगा ये मेजर स्केल बनाने का सूत्र है हमने रेसन में इसको बहुत जी अच्छी डंग से हमने समझाया उसमें पूरा जो अर्सा चित्र समझाएगा है आप देखिएगा तो कहने मतलब यह है कि मेजर स्केल बनाने का प्रिंसिपल के है कोई भी मेजर हो सकता है C मेजर हो सकता है D मेजर हो सकता है ये मेजर हो सकता है आपका B मेजर हो सकता है, F-shart मेजर हो सकता है, F-Mेजर हो सकता है, B-flat मेजर हो सकता है, E-flat मेजर हो सकता है, A-flat मेजर हो सकता है, D-flat मेजर हो सकता है, कोई भी मेजर सिक्र हो सकता है? इस तरह बारा स्वरों का बारा अलग अलग किस्म का मेजल स्केल बनने हाँ तो जी मेजल स्केल बनने का एक डंग है तो आप इसको बित्कुल करना चेही है आपको प्रयास करना चेही है फिर टोन मेलाई येगście, फिर अपिर ंपमेल मेलाईयेगेगेंि SCOTT इस तीर आपका आपका जो स्केल बन जाता है आचा साथ ही एक वादय मैं आपको बताना चाहता हूा- कि मेर्जर स्केल एक बनते हैं मेर्जर स्केल में थोड़ा सा स्तफदिली को ही गुषरा किसम का पूपकेज बनते हैं मेज़ सकेल में थोड़ा बहुत परियौकतन एक दो स्वड़ उन को परियौकतन हो ilasdal इसलिए मईण सकेल बनता है टैसम केहले चीजिए मेज़ सकेल को बोहती अच्छी क्यों से याद कर जोना चहिंड यह major scale का बारे में प्यवरा हुरा जोता है lesson number 2 में आपको समझाइ जाएगा major scale बनते हैं कैसे हैं? दूप्रकार का बनते है, एक circle of 5th इक circle of 4th इस डंक से बनता है circle of 5th का सिसुमे क्या होता है? कि एक श्वर होता है, उस तुसका 500 सी-स four छे से दोसरा scale बनता है जैसे कि C है, C, D, E, M, G, G major बनेगा, G है, G, A, B, C, D, D major बनेगा, D, E, F sharp, G, A, E major बनेगा, A, B, C, D, E, E major बनेगा, E, F sharp, G, A, B, B major बनेगा, इस तरह जो एक बनते हैं, एक सिस्टम को बोलते हैं, सार्कलाफ फिफ्थ में तड़, दोसरा सिस्टम को बोलते हैं, सार्कलाफ फोर्थ में तड़, आच्छा, देखिए, दूसरी बात यह कि, जैसा की मैने आपको पहरे ही बताया था, इन स्वरों का जो C, D, E, F, G, A, B, C, यह किसम का फैचा नहीं है, इसका असली नाम क्या होता है, जो टॉनिक नोट होता है, उसको कहते हैं, यह बहुत ही महत्पून वाली बात है, इसलिए मैं फिक से दोहरा रहा हूँ, यह पहरे वाला को कहते हैं, की नोट यह टॉनिक, उसके बाद वाला स्वरों को बोलते हैं, सूपर टॉनिक, उसके बाद वाला स्वरों को बोलते एक दो भ्यान से पढ़ना चाहिए और अभ्यास करना चाहिए। मेजर स्केल का जिसको अच्छी तरह ज्ञान है। आप समझ लेजे कि आपका मतलब चालिस परसंट प्रीबोल आपने सीथी है। चालिस के तो मैं तो कहता हूँ कि साथ परसंट आपने सीथी है। मेजर स्केल इतना महाइप चीज है। मेजर स्केल बनाने के लिए क्या करना चाहिए। तीनोड सेलेक्ट करना चाहिए। वहां से एक टोन आगे बढ़ना चाहिए। फिर एक टोन बढ़ना चाहिए। प्रहुं पेर्स होता ही dużo से जयरूर हो दो 1 सकेल बगला फिर्या सिस्ट्रम को सगने के लिए काले कीश को है मेरा फार्मुला एसा है one plus two plus two plus one two plus two plus two plus one यह है फॉर्मुलाी, इस पार्मुला निकिलिए कोई भी किको निकिताए काले काले की मेरा of I आप G में जाएंग तो एक यह एक एक आयरास में वृतेगा, अखारवज उसमे आ जाएगा. तो आपो आप जाएग गाइगे तो आपको तोन आंडी सिमिट्व मैंडून गरीतों ayuko । इसके ओपर विशेष द्यान दिजिए, मेजर स्केल बनाने का जो फार्मूला है, इसका विशेष द्यान दिजिए, बजा आते समय, कभी भी आईसा मत रखिए, आईसा, ये टिप्स से बजाईए, आप आप आपको बताया, ये लेस्न नुबर टू में, इसका पूरा, इसका मेजर स्केल बनाने के डंग, काउंसा स्केल काईसा बनाने के डंग, काउंसा स्केल काईसा बनाना है, किस स्केल को काईसा है, किस स्केल पाजाता है, किस में काईसा उंगली रखना चाहिए, किस स्वर में काउंसा उंगली रखना चाहिए, इसका इसका पूरा, अच्छ एक तो इन्टरनेशनल स्टैनल है, इन्टरनेशनल मैतल है। उसी मैतल से आमने उतके अंदर फिंगर नंबर करके गिया है। यह भी आप उसको पर ध्यान दीजिए। यह पिरसे मैं दोरा रहा हूँ, यही गुत्री भारत में इन स्वराओं को क्या कहते हैं, जैसे मेजर स्केल का स्वरा हैं। पहले सा, उसके वाद शुद्रे, शुद्दा, शुद्मा, उसके वाद पा, शुद्दा, शुद्नी पिरसा। मेजर स्केल का अपना हिंदुस्तानी संकित पाद जी इसाफ से यह चीज़ बनता है, तो इसको आपको विशेष जान दीजिए। यह आप दोनों इसाफ इसम को आपको याद करना चाहिए। इसको वेश्टन में क्या बोलते हैं। इसको इंदुस्तान में क्या बोलते हैं। यह पार्ट आंत करने से पहले आपको मैं फिरसे एक दरफा समझा देता हूं। यह C है, यह C शॉर्प है। यह D अपको इस कुद्दुस्तान में कहेंगे हैं। सा कोमल्वे, शुद्रे, कोमलगा, शुद्गा, शुद्वा, तीव्रमा, पा, कोमलगा, शुद्दा, गोमलि, सुध्जी नी, इस तरह कहंगी, कि लेशन में दिया उआ है, अंगलेज में फ़irkना उसको हिद्वानी एकृरेंट्स क्या है? आप दूसरी बात अब देखिए, यह जो कोस है, यह 16 लेशन के साथ यह कोस बनाए गया है, और हाल लेशन के साथ एक सीवी रहता है, कोई भी छुप वेक्ति हो, आमें यह संपर्ख करें, हमारा फोन नमर उगरा उसमें दिया हुआ है, और आपको यह जेखने वाला या यह इ किसी वेक्ति को किसी प्रकार का संदेग हो, तो भी आमें फोन से संपर्ख कर सकते हैं, तो यह लेशन नमर वन, यही पे संता समाप करते हैं, नमस्कार.